असम मेगाले कैडर के 2003 बैच के आईएस जैन्त नारलिकर 28 मार्च 2019 को गुरकपूर के मंडला युक्त पद पर कारेभार ग्रहन किया था यहां आने से पहले अपने देशक S.G.P.G.I. सचीव आईउस विभाग में तैनात रहें 4 जून को प्रदेश सरकार ने इनका तबादला करते हुए मुख्य कैडर में वापस भेज दिया प्रति न्यूक्ती पर यूपी आय जैन्त नारलिकर का प्रति न्यूक्ती 4 जून को समाप्त हो गया है सरल सबहौ की उर्जावान कानपूर निवासी मंडला यूक्जैन्त नारलिकर ने अपने 26 महीने के कारेकाल में गुरकपूर मंडल में चोटी बड़ी 500 परियोजनाओं को प्रारंब कराया जिसमें 200 परियोजनाओं का कारे अभी भी चल रहा है गुरकपूर निवासी ने जो सहयोग दिया है उसे भी हम सदेव याद करते रहेंगे इस संबंध में गुरकपूर निवासी ने जो सहयोग दिया है लेखें इंग्लिश में कहते हैं स्काई इस दर लिमिट और मुझे लगता है जो गुरकपूर इथास है गुरकपूर मंडल और यहां का जन्मानस की जो अपेच्छाए है और जो मानी मुखमंती जी की का संकल्प है उस हिसाब से करने को अभी भी बहुत कुछ है और मुझे लगता है इसलिए मैंने इस मीटिंग में भी सबसे कहा है कि हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि ये गोरगपुर्ग के लिए मंडल की मैं बात कर रहा हूँ और आसपास के दस जनपतों को ओल ले रहा हूँ हमारे लिए इतिहासिक मौका है जब सूबे का मुखिया यहां से है और जब मानिय मुकमंत्री जी इतना ज्यादा इस मंडल के बारे में जनपत के बारे में लोगों के बारे में सोच रहे हूँ करना चाहते हूँ उन्होंने इतना सारा फंड अवेलेबिल करा रहा हूँ डिस्पाइट कोविट हम लोगोंने बहुत सारी स्कीम्स को इग्जेक्यूट किया है और मुझे लगता है कि हमें इस आपाचेंटी को अपने कर्तव को अच्छी तरीके से पालन करते हुए साशन के निंदेशों को मानते हुए हमें इस पूरे अंचल को प्रदेश में नहीं देश में बहुत उचाईयों को परलाग पहचाना चाहिए और अब 21 सदात्ति में इस पूरे अंचल की एक अमिट शाप विकास पर हो लान ओर पर हो और इनोवेशन पर हो ये इन तीनों चीज़ों में हमें अपना नाम चोड़ना चाहिए सब एक तरब विकास और एक तरब कोवीट कितना चैलेंज तकाव में हैं मुझे लगता है कि जो हीमन नीचर है हीमन परसनालिटी है वो चैलेंज के सामने ही उसका रियल टेस्ट होता है और निखर क्याती है जैसे कि सोने के बारे में कहा जाता है कि जब सोना आग में तबता है तब ही वो रखर होता है और उसकी वैल्यू बढ़ती है वैसे ही मुझे लगता है कोविट था कोविट के चैलेंज के सामने साशन के निदेश के करम में पूरा जिला पर साशन, मंडल इस्तर कर पर साशन उस चैलेंज को ऐसे करती है वो जिस तरह से आगे आया है लोगों की जान बचाई है और विकास के कारे की को भी अनवरत हमने जारी लखा है मुझे लगता है कि यह काफी अच्छा कारे हुआ है और भी संभाबना हैं जिसे हम इसे और अच्छा ले जाएंगे और मुझे लगता है जिस तरह की तयारी है कोविट की third wave में बहुत ज्यादा हमें समस्याइज संचल में नहीं लगती है और आप हमें विकास की जोड़ी हमारी यूजनाई चल ली है इंको नेक्स्ट छे मैने में कम्पीट कर देना चले है। सक्मट से बचाओ संबंदी जो भी निर्देश हैं उनके अनपालन के साथ कराना चैलेंजन होता है बर टीम में अच्छा कारे किया है आप लोगों ने खुद देखा है। जरूरी मीडिया में देखा गया है जहांपर मैंने पहले कारे किया कि वो अपना व्यू दिख देते हैं बड़ यहांपर मैंने बीडिया वो देखा हर मसले पर उन्होंने हमारा जी लिया है और पूरा उसको लिखा है। उन्होंने दूसा विवेदी कोई है, वो भी लिखा है, और फिर अपना विव दिया है, और इसलिए मीडिया ने जो सकारात्मकिर्सिजम की है, मीडिया ने जो हमारा ध्यान आकरिस्ट किया है उन चीजों पर, जहां पर हमें से कभी तुटी होने की संभावना रहती है, उसके आगे बढ़ना संभब नहीं है, तो मैं आप सभी को भी धन्वादे पाँ, सब परेटन की दिश्टी से कितना विकास उना आश्चात्र की से, परेटन की दिश्टी से मुझे लगता है, ति उत्तरपेते समें किसी एंचर का सबस्या दर्विकास हुआ है, तो वो गुरभप परेटन के जो केंद्र है, उनका विकास हुआ है, उन सभी के साथ मुझे लगता है कि टूरिजम इंफ्लो बढ़ेगा, जैसे ही ये खतम होता है, और टूरिजम इंफ्लो के साथ उसका सीधा संभण जो है एकनॉमिक डेवलोपमेंट से, जमता कितना स्वाहल मिला और क्या जनता का सेयुग देखी, कोविड जैसा पैंडेमिक अनप्रिसेडेंटेड है, ये किसी ने देखा नहीं है हिस्ट्री में से पहले, और जब आपकी जनसंक्या पॉने दो करों की हो, और डेंस्टी और पॉपलेशन इतनी ज़्यादा होई है, भारत के सबसे ज़्यादा डे उसके बावजूत भी, यदि मेत्युदर आप हमारी देखें, पॉजिटिवटी देखें तो बहुत कम है, उसे साथ वो एचीव कर पाना जनता के सहयोग के बिना संबब नहीं है, वो चाहें करोना कर्फियू की बात हो, वो चाहें मास लगाने की बात हो, आप कई बार पारसूत भी यहां के जर्मानस ने सम्मान किया है, साथ वो चाहें के बात हो, पूरे 26 महने में पुलिस एक्स्ट्रीमिटी की एक घटना नहीं हुए, जहां पुलिस को इतना ज़्यादा बलपयोग करना पड़ा हो या, पर साथ वो चाहें की खिट सिर्जम हुई हो कि झाल